स्वागत है आपका Abhi classes डाउट्स में। और आपका प्रश्न है कि भोलानाथ और उनके यानी उन उसके साथियों के खेल खिलौने, खेल और खेलने की सामग्री यानी कि खिलौने, ठीक है। कई बार परीक्षा में खेल और खिलौने लिख देंगे, लेकिन खेल और खेलने की सामग्री आपके खेल और खेलने की सामग्री से किस प्रकार भिन्न है। देखिए, ये जो भोलानाथ वाला कहानी है, ये जो पूरा क्लास टेंथ के कृतिका का चैप्टर वन का और चौथा प्रश्न है, और इसमें भोलानाथ के जो कहानी का वर्णन किया गया है वो ग्रामीण संस्कृति है बिल्कुल। और दूसरा सबसे महत्वपूर्ण है कि किताब में साफ-साफ लिखा हुआ है कि तीस के दशक, तीस के दशक का वर्णन किया गया है, यानी जिस 1930 में जिस प्रकार से जिंदगी चल रहा था वैसा जिंदगी का वर्णन किया गया है। और अभी हम लोग 2023 में जी रहे हैं, तो लगभग बहुत ज़्यादा फासला है। और इसके चलते उस समय के खेल खिलौने और आज के खेल खिलौने में बहुत ज़्यादा अंतर है। तो हमें यही लिखना है कि क्या अंतर है। तो लिखेंगे, इस बात से हम इस बात से सहमत हैं कि mata ka anchal जो पाठ है में वर्णित खेल खिलौनों की दुनिया वर्तमान खिलौनों की दुनिया से बेहतर थी। इसका कारण यह है, यानी कि हमें बताना है कि उस समय बढ़िया दुनिया था, अभी उतना बढ़िया दुनिया नहीं है। पुराने जमाने में जो बच्चे थे वह प्राकृतिक चीजों के साथ खेलते थे, जैसे मिट्टी के साथ खेलते थे, तिनके के साथ, दिया सलाई, गिरनी, चूहादानी, पानी आदि, जिससे उनका प्रकृति के प्रति स्नेह बढ़ता था। आजकल के बच्चों को कौन चीज से खेल रहा है? मोबाइल से खेल रहा है, कंप्यूटर गेम से फुर्सत नहीं है। वह सारा दिन घर में रहते हैं और कभी बाहर नहीं निकलते हैं। उनके जीवन में कृत्रिमता का समावेश है। कृत्रिमता का मतलब होता है वो कृत्रिम वस्तुओं को ज्यादा पसंद करते हैं, जबकि संस्कृति और रीति रिवाज से जुड़े हुए वस्तुओं को कम पसंद करते हैं। दूसरा सबसे महत्वपूर्ण पॉइंट लिखेंगे कि जो पड़ोसी कल्चर है यह पूरी तरह से खत्म हो गया। आज बच्चे पड़ोसी के घर तक जाना नहीं पसंद करते हैं और पड़ोसी के भी बच्चे उनके घर आना पसंद नहीं करते हैं। ये चीज खत्म हो गया, जबकि पहले पड़ोसी के घर जाया करते थे, यहाँ तक कि उनके जो बच्चे के साथ खेला करते थे, अंदर घर तक जाते थे, कई बार भोजन भी करते थे, जिससे बच्चे दोस्तों के साथ खेल नहीं पाते हैं और प्रकृति का भी प्रयोग निर्भक्ष ढंग से करते हैं। निर्भक्ष ढंग क्या होता है? एक ऐसा तरीका जिसमें वो बिल्कुल दानव के तरह प्रकृति का प्रयोग करना निर्भक्ष तरीका कहलाता है। तीसरा लिखेंगे, पाठ में बच्चे, बच्चों के माता पिता भी खेल में शामिल होकर मित्र की भूमिका निभाते थे। कई बार देखे होंगे कि पिताजी भी खेलने के लिए आ जाते थे, परंतु आज आज के माता पिता पूरी तरह से व्यस्त हो चुके हैं, नौकरियों में इतने व्यस्त हैं कि घर वालों के लिए उनके पास समय नहीं है। वे बच्चों को प्लास्टिक के खिलौने दे देते हैं, वीडियो गेम दे देते हैं और पीसी जिसको पर्सनल कंप्यूटर कहते हैं आदि देकर अपने वात्सल्य को क्या करते हैं, पूरा करते हैं। इस प्रकार से इन प्रश्नों के उत्तर से यह साफ पता चलता है कि उस समय की ग्रामीण संस्कृति और आज की ग्रामीण संस्कृति और उस समय के बच्चे के खेल और आज के बच्चों के खेल में बहुत ज़्यादा अंतर है। तो ये था आपके प्रश्नों के जवाब। ऐसे और बेहतर प्रश्नों के जवाब अगर आप चाहते हैं तो इस सब चैनल को Subscribe करें।